तो welcome back to my YouTube channel and आज की वीडियो भी इंटरेस्टिंग रहने वाली है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देख। तो फ़र्स्ट अपडेट निकल कर आती है बीजीएमआई बैन को लेके। तो तो बेसिकली एक पुणे बेस्ड एनजीओ है जिसका नाम है प्रहर एंड उन्होंने अपील करी है ministry of home affairs and ministry of electronics and information technology से कि बीजीएमआई को बैन करें एंड उनका जो नोटिस है वो आप लोगों को स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा। एंड इसमें उन्होंने बोला है कि जो क्राफ्टन है उनके अंदर जो टेंसेंट है उनके फिफ्टीन परसेंट स्टेक है। एंड आप लोगों को ही पता ही है फ्री फायर को भी बैन किया गया था। एंड उसके अंदर भी जो टेंसेंट है, उनके 18 परसेंट स्टेक थे। तो उन्होंने बोला है कि ये चीज़ एकदम सेम है। एंड उनका जो बाकी नोटिस है, वो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसी के ऊपर जो मेजी है, उन्होंने रिएक्ट करा है उन्होंने क्या बोला, वो आप लोग देख सकते हैं।
मुझे किसी ने एक आर्टिकल भेजा, उसमें कोई इकोनॉमिस्ट और पता नहीं क्या क्या थे, उन्होंने बोला है कि बीजीएमआई चाइनीज ऐप है इसलिए उसको बैन करो। मैं ये कह रहा हूं कि अब तक केवल दो महीने हुए हैं, दो महीने में कितने कितने लाख के इवेंट हुए हैं पता भी है उनको, और इस पूरे साल में कितने करोड़ के इवेंट होने वाले हैं उनको पता भी है। मैं सोच रहा हूं यार कि इतने करोड़ों के इवेंट्स हो रहे हैं, इतनी सारी चीजें हो रही हैं, और
एंड आप लोगों का इस पे पर्सनली क्या ओपिनियन है, आप लोग मेरे को नीचे comment सेक्शन में बता सकते हैं। तो मैं एंड इसके बाद आप लोगों को भी पता ही है, बहुत सारी लीक्स वगैरह हमारे को देखने को मिल रही थी कि सोल नियो हमारे को कब देखने को मिलेगा। एंड इसी के ऊपर जो मेजी है उन्होंने बात करी है एंड मेरे को भी इस चीज़ के ऊपर यही कुछ पता लगा है कि उनका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो कुछ दो महीने के अंदर खत्म हो जाएगा। एंड उसके बाद हमारे को मे बी सोल नियो देखने को मिल सकता है। तो मेजी की वो वाली क्लिप आप लोग देख सकते
न्यू की एज पंद्रह साल, उसका सोलह हो जाएगा, वो खेल पाएगा। किसी ने मेरे को बोला है कि उसका कॉन्ट्रैक्ट शायद अपकमिंग थ्री टू फोर मंथ्स और टू टू थ्री मंथ्स में खत्म होने वाला है, और तभी वो सोलह साल का हो जाएगा। तो अगर वो सोलह साल का हो जाएगा तब खेल सकता है ई स्पोर्ट्स ऑब्वियसली।
एंड इसके बाद जो मॉर्टल है उन्होंने बात करी थी टीम सोल के बारे में एंड उन्होंने बताया था फाइनली आज जो साइनिंग है वो कंप्लीट हो जाएगी एंड उनकी वो वाली क्लिप आप लोग देख सकते हैं।
अनाउंसमेंट कब कर दो यार जल्दी भाई। देखो आज मैं साइन कर, आज साइनिंग हो जाएगी, do not worry about it. आज साइनिंग हो जाएगी, दो दिन में अनाउंसमेंट हो जाएगा, मैं खुद साइन करूंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। किसका वीडियो चाहिए अनाउंसमेंट का? अरे यार, अलग बीटी दे रहा है। ठीक है ठीक है, वो तो डिजर्व करते हैं लौंडे, डेफिनेटली।
एंड इसके बाद बहुत लोगों का क्वेश्चन है कि जो रेगल टॉस है वो हमारे को कब कम बैक करते हुए वापस दिखने वाले हैं एंड वो हमारे को सोल लाइनअप में देखने को मिलेंगे या नहीं। तो इस पे जो मॉर्टल एंड रेगल टॉस है उन्होंने रिप्लाई करा, वो वाली क्लिप आप लोग देख सकते हैं।
कॉम्पी क्या सीन रहेगा भाई?
फाइट कैसे करते हैं इसका सीन नहीं पता।
डेस्परेटली वेटिंग श्रीवास्तव भाई
अरे स्टीम से।
कस्टम गेम
डेस्परेटली वेट कर रहे हो ना, डेस्परेटली खुश भी हो जाओगे।
टीम से डायरेक्ट
देखिए पता चला कि अप्रैल में टॉप आपको पता है अश्विनी भाई मेरे को एक चैलेंज मिला है
मामा देखा था इनवाइट आया?
थैंक्स मामा मियां। अरे हाँ क्या कह रहे हो?
कि रहेगा तो एमवीपी बन के दिखा।
आया इनवाइट आया?
और वो चैलेंज किसने दिया है और वो मैं चैलेंज पूरा करूँगा नहीं करूँगा, ठीक है देखते हैं।
हाउस हाँ मामा ही है, सही है सही है सही है।
ग्लिच फेयर में था अपने भूत के।
Rega will only play for Soul, one chance for him. Rega देख क्या बोल रहे।
ए इसका एबिलिटी क्या है? ये वाला बंदा है क्रिस वाले का? <laughs> लुक्स लाइक ट्रेविस स्कॉट।
एक
Just funny enough that's actually not possible right now. Rega अभी अभी फोकस कर रहा है अपने कंटेंट पे एंड एवरीथिंग। अब हम लोगों ने डेडिकेटेड लाइनअप कर दिया है सोल के लिए which will only play e sports and वो लोग बिल्कुल भी for example if we are into content creation तो हम लोग कंटेंट पे फोकस करेंगे। If they are into e sports then they are gonna play, they are getting paid to play for e sports, so वो लोग ई स्पोर्ट्स ही खेलने वाले हैं एंड वो लोग कंटेंट में नहीं आएँगे। It's not about chance या no chance, it's about it's e sports dedicated lineup.
And इसके बाद जो मॉर्टल है उन्होंने अपनी लाइव स्ट्रीम पे कंफर्म किया कि वो भी टीम सोल के लिए फिफ्थ प्लेयर ढूंढ रहे हैं एंड उनकी जो वो वाली क्लिप है वो आप लोग देख सकते हैं।
Do you think every team should have fifth player? Binod, yes, but it has to be a proper player. See, I'll tell you one thing. Usually, uh, fifth player should be like a filler. That's my uh, take on the t- मतलब it has to be a filler. If India में उतना नहीं आया है कि उससे ज़्यादा प्लेयर्स अफोर्ड कर सकें टीम्स लाइक करते हैं but still I feel fifth player right now should be a filler.
Right कर रहा है स्टिल स्टिल राइट कर रहा है देखो बीस
ठीक है।
हो जाएगा हो जाएगा।
No Prashant.
राइट कर रहा है इसलिए download.
Soul must have fifth player as a filler, like you said, they may need time, they may need in time of emergency. Yes, Temple Run, fifth player होना चाहिए as a filler, मैं तो बोल ही रहा हूँ. And we are looking for a player who is ready to be a filler. Currently a team, uh, currently players want to play in playing four. मतलब it has to be in such a way कि भाई तू फिलर आना चाहता है क्या?
एंड इसके बाद मैं आप लोगों को कुछ लीक्स वगैरह देने वाला हूं। तो सबसे पहले लीक्स निकल कर आई है हाइड्रा को लेके। तो मेरे को जहाँ तक पता लगा है जो टीम हाइड्रा है वो रेकनिंग ई स्पोर्ट्स के जो एक्स लाइनअप के प्लेयर्स थे उनको ट्राई आउट्स ले रही हैं। एंड देखते हैं इसके ऊपर क्या रहता है। एंड नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है टीम ओ आर को लेके। तो आप लोगों को भी पता ही है जो आतंकी है कल वो हमारे को टीम फॉरएवर के साथ खेलते हुए दिखाई दिए थे। एंड मेरे को जहाँ तक लीक्स वगैरह मिली है जो आतंकी है वो टीम ओ आर को ज्वाइन करने वाले हैं। एंड आप लोगों को मैंने कल कुछ लीक्स दी थी कि जो निगमा गैलेक्सी है उनका जो लाइनअप है वो डिसबैन होने वाला है। एंड देखने वाली बात ये थी कि वो कौन से लाइनअप को अब हायर करने वाले हैं। एंड मेरे को जहाँ तक पता लगा है कुछ चांसेस हैं कि वो सेल्सियस के लाइनअप को हायर करेंगे। एंड देखते हैं इसके ऊपर क्या कंफर्मेशन रहती है। एंड इसके बाद जो मेजी है उन्होंने बात करी थी टीम फॉरएवर के लाइनअप के बारे में। एंड उन्होंने बताया था कि जो थ्री प्लेयर्स हैं वो फाइनल हो गए हैं। एंड वो जहाँ तक है वो मैक्स काश, ओवेज एंड क्योया रहने वाले हैं। एंड देखने वाली बात अब ये है कि फोर्थ प्लेयर उनके कौन रहते हैं, नेक्सस उनके लाइनअप में खेलने वाले हैं या फिर उनके चेंजेस हमें देखने को मिलेंगे। एंड इसके बाद जो घातक भाई हैं उन्होंने एक स्टोरी लगाई थी जिसमें उन्होंने लिखा था I have observed few peoples talking during someone's low time, I wish the same could have spoken during their peak time, and if I am silent that doesn't mean I have a audacity to take from so called influenza. And वो आप लोगों को स्क्रीन पे नजर आ रही होगी। तो बस गाइज अभी के लिए मेरे पास इतनी न्यूज़ थी।
आगे कोई और अपडेट मिलेगी तो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना।
क्या पार्टी। जहाँ में तेरा राज है, जाके वो जाके जिंदाबाद, जाके वो जाके जिंदाबाद।